नमस्कार दोस्तों, online learning steno चैनल में आप सभी का स्वागत है। 80 शब्द प्रति मिनट की गति से legal dictation शुरू होगी थोड़ी ही देर बाद। दोस्तों, dictation में 400 शब्द हैं, dictation की गति 80 शब्द प्रति मिनट रहेगी और ये dictation का सभी मैटर आपको हमारे Telegram Group पर मिल जाएगा। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहां से जुड़कर पा सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं 80 शब्द प्रति मिनट। स्टार्ट। पीड़िता ने अपने सशपथ मुख्य परीक्षण में आगे कथन किया है कि प्रकाश ढाका ने जहां उसके साथ दुष्कर्म किया वह जगह उसने पुलिस वालों को बताई थी। पुलिस वालों ने उस जगह का नक्शा मौका प्रदर्श पी पंद्रह बनाया था, जिस पर सी से डी उसके हस्ताक्षर हैं। मौके पर उसके अलावा सतपाल व महिला कांस्टेबल ममता के भी हस्ताक्षर करवाए थे। उसके धारा एक सौ इकसठ सीआरपीसी के बयान महिला कांस्टेबल ममता ने लिए थे, जो प्रदर्श पी सोलह है। उसके मजिस्ट्रेट साहब के समक्ष धारा एक सौ चौंसठ सीआरपीसी के बयान हुए थे, जो प्रदर्श पी बीस है, जिस पर ए से बी उसके हस्ताक्षर हैं। पुश्त पर भी ए से बी उसके हस्ताक्षर हैं। उसका दुष्कर्म संबंधी मेडिकल परीक्षण हुआ था, जिसकी रिपोर्ट प्रदर्श पी तेरह है, जिस पर ई से एफ उसके हस्ताक्षर हैं। दुष्कर्म संबंधी परीक्षण के दौरान डीएनए जांच हेतु पहचान फॉर्म तैयार करवाया था, जो प्रदर्श पी चौदह है, जिस पर सी से डी उसके हस्ताक्षर हैं। प्रदर्श पी चौदह पर उसका फोटोग्राफ भी चस्पा है। पुलिस वालों ने उसकी चड्डी बतौर वजह सबूत जब्त की थी, जिसकी फर्द जब्ती प्रदर्श पी सत्रह है।
जिस पर सी से डी उसके हस्ताक्षर हैं। मौके पर सतपाल भी मौजूद था, उसके भी हस्ताक्षर करवाए थे। उसने प्रकाश ढाका को पैसे ट्रांसफ़र किए थे। उसकी डिटेल प्राप्त कर उसने पुलिस को दी थी, जो प्रदर्श पी इक्कीस लगायत पैंतीस है, जिस पर क्रमशः ए से बी उसके हस्ताक्षर हैं। पुलिस वालों ने उसे धारा एक सौ चौंसठ सीआरपीसी के बयान करवाने हेतु न्यायालय में पेश किया था। न्यायालय की आदेशिका प्रदर्श पी छत्तीस है, जिस पर ए से बी उसके हस्ताक्षर हैं। न्यायालय में धारा एक सौ चौंसठ सीआरपीसी के बयान करवाने हेतु उसे समन दिया गया था, जो प्रदर्श पी सैंतीस है, जिस पर ए से बी उसके हस्ताक्षर हैं। हाजिर अदालत मुलजिम प्रकाश ढाका ने उसके साथ दुष्कर्म किया था और उससे पैसे हड़प लिए तथा वापस देने से इनकार कर दिया। घटना की दिनांक छः तीन दो हज़ार उन्नीस है। पैरा जिरह में पीडब्ल्यू चार पीड़िता स्वीकार करती है कि इस घटना से पूर्व से भी उसके व प्रकाश के बीच रुपयों का लेन देन चलता था। साक्षी स्वीकार करती है कि उसने जो घटना बताई है, उसके बाद पुलिस ने धारा एक सौ पचासी एम वी एक्ट में उसका चालान किया था। साक्षी स्वीकार करती है कि उस प्रकरण में उसने थाने व न्यायालय में प्रकाश को फोन कर जमानत लेने के लिए बुलाया था। साक्षी स्वीकार करती है कि प्रदर्श पी अठारह में दिनांक छः तीन दो हज़ार उन्नीस के बाद अभियुक्त प्रकाश द्वारा उसके साथ कोई वारदात की गई हो, ऐसा रिपोर्ट में अंकित नहीं है। स्टॉप। दोस्तों, आपको हमारी dictation कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव जरूर दें। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।